हेलो फ्रेंड्स, मैं रंजीत GS AAJTAK में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, सचिवालय सहायक के वैकेंसी की आप बड़े लंबे समय से इंतज़ार कर रहे हैं और ये वैकेंसी अब आएगी तब आएगी, मतलब इस तरह से होते होते काफ़ी समय बीत गया है, लेकिन अभी तक वैकेंसी का कुछ अता पता नहीं है। तो आज के न्यूज़पेपर में एक खबर आई है कि हो सकता है कि इसकी बहाली अब bpsc के माध्यम से हो। bpsc को रिक्वेस्ट किया गया है, सरकार को लिखा गया है। इसके बारे में हम लोग पूरे विस्तार से जानेंगे कि क्यों bpsc को ऐसा बहाली करने के लिए कहा जा रहा है, और इसके साथ साथ हम लोग यह भी जानेंगे कि अगर bpsc बहाली लेती है तो क्या परिवर्तन करना पड़ेगा, क्या बदलाव करना पड़ेगा और आपके syllabus में क्या बदलाव हो सकता है, संभावित syllabus क्या हो सकता है, भर्ती की प्रक्रियाएं क्या हो सकती है, पूरे विस्तार से इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं। तो ये वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है, वीडियो को अंत तक देखिए। अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि GS AAJTAK का GS AAJTAK का अपना मोबाइल ऐप लॉन्च हो चुका है और अगर आप bpsc की तैयारी कर रहे हैं या फिर सचिवालय सहायक की तैयारी कर रहे हैं तो bpsc की तैयारी के लिए अभी सीडीपीओ की तैयारी के लिए अभी कोर्स लॉन्च हो चुके हैं, ठीक है। bpsc की तैयारी के लिए अभी होमवर्क सीरीज और टेस्ट सीरीज चल रहे हैं। वहीं सीडीपीओ की के लिए और एओ के लिए टेस्ट सीरीज चल रहे हैं, ठीक है। BIHAR DAROGA के लिए टेस्ट सीरीज बहुत जल्द लॉन्च हो जाएगा और सचिवालय सहायक की तैयारी के लिए फाउंडेशन कोर्स जो है, फाउंडेशन कोर्स बहुत जल्द लॉन्च किया जाएगा। इसके बारे में आप लोग को बहुत जल्द सूचना दी जाएगी। तो डेफिनेट रूप से अभी तक आपने हमारे मोबाइल ऐप को डाउनलोड नहीं किया है तो डाउनलोड कीजिए और फ्री के जो भी मटेरियल्स है उसका लाभ उठाइए और bpsc की तैयारी कर रहे हैं तो हमारे कोर्स को जरूर ज्वाइन कीजिए। तो चलिए जानते हैं पूरे विस्तार से पूरे खबर को। तो आज के ये न्यूज़पेपर का कटिंग्स है, ये दैनिक भास्कर का है और सचिवालय सहायक के 3960 में से 2360 पद अभी तक खाली हैं। bpsc से बहाली की मांग की जा रही है। मांगों को लेकर बिहार सचिवालय सेवा संघ ने एक दिवसीय उपवास रखा था, ठीक है। तो ये उपवास में ही ये सारी बातें सामने निकल कर आई है कि बिहार सचिवालय संघ ने कहा है कि गुजरात, केरल, उड़ीसा, तमिलनाडु कई राज्यों में सचिवालय सहायक या प्रशाखा पदाधिकारी कर दिया गया है, ठीक है। सबसे पहला तो इसमें बात चल रहा है नाम परिवर्तन का ही, कि सचिवालय सहायक का नाम बदलकर अब क्या कर दिया जाए, प्रशाखा पदाधिकारी कर दिया जाए, सहायक प्रशाखा पदाधिकारी, ठीक है, सहायक प्रशाखा पदाधिकारी कर दिया जाए, ठीक है। हालांकि बिहार में भी विकास आयुक्त की अध्यक्षता में गठित 4 सदस्यीय समिति और महाधिवक्ता डिप्टी सीएम के अनुमोदन के बाद अब कैबिनेट की मंजूरी ले मंजूरी ली जानी है। मतलब एक कमेटी भी बनी थी, 4 सदस्यीय कमेटी थी और ये कमेटी ने भी कहा है कि नहीं, ये बात अच्छा है कि सचिवालय सहायक का नाम बदल के अब सहायक प्रशाखा पदाधिकारी कर दिया जाए, लेकिन कैबिनेट से इसकी मंजूरी अभी तक नहीं मिली है। सामान्य प्रशासन विभाग से पड़ी हुई है, अभी ये जो इसका फाइल है वो सामान्य प्रशासन विभाग में ही पड़ी हुई है। इस पदनाम परिवर्तन किए जाने से सरकार पर किसी तरह के वित्तीय बोझ नहीं पड़ेगा। और बिहार सचिवालय सेवा संघ के बैनर तले कर्मचारियों के ने पटना के गर्दनीबाग स्थित घटनास्थल पर जो भी है उपवास किए थे लोग। और आपको यह भी बता दें कि 2019 में ही, ये सबसे महत्वपूर्ण है कि 2019 में ही BSSC को 1360 पदों पर बहाली के लिए अधियाचना दे दी गई थी, लेकिन 2021 भी समाप्त होने वाला है और इसका नोटिफिकेशन अभी तक BSSC जारी नहीं किया है। आप समझ सकते हैं कि BSSC 2014 में इंटर लेवल का जो वैकेंसी आया था उसी में बुरी तरह से उलझी हुई है। अगर BSSC इसकी बहाली लेती है, सचिवालय सहायक की बहाली लेती है, तो ये प्रक्रिया कब कंप्लीट होगी कुछ कहा नहीं जा सकता है। हो सकता है कि इस पूरे प्रक्रियाओं को कंप्लीट होने में पाँच वर्ष से अधिक का समय लग जाए, चूंकि आपने इंटर लेवल का नतीजा देख ही लिया है, ठीक है। तो ये सभी प्रक्रियाएं और आपने सचिवालय सहायक पहला और दूसरा मतलब जो हुआ था BSSC के माध्यम से जो लिया गया था, उसमें आपने देखा था कि कितनी तकनीकी गड़बड़ियां हुई जिसके कारण लोग हाईकोर्ट तक गए और कई बार BSSC को रिजल्ट जारी करना पड़ा है। तो BSSC पर इस मामले में विश्वास करना कि सभी प्रक्रिया फेयर तरीके से होगी, अब मतलब सवालों के घेरे में है, ठीक है। और चयन प्रक्रियाएं भी BPSC का इतना जटिल है कि आप मतलब समझ नहीं सकते हैं कि सात सात साल आठ आठ साल में एक वैकेंसी क्लियर नहीं होती है, दो बार तीन बार रिजल्ट आते हैं, मेंस दो बार तीन बार आयोजित किए जाते हैं। क्या ये प्रक्रिया है, इससे क्या मतलब BSSC दर्शाना चाहती है और अब इससे क्या स्पष्ट होता है कि BSSC मतलब इतना अक्षम हो गई है कि एक रिजल्ट भी सही से जारी नहीं कर सकती है, ठीक है। वैसे सचिवालय सहायक की नियुक्ति पहले BPSC के माध्यम से होता था, जैसा कि आप लोग को मालूम है कि पहले इसकी बहाली BPSC ही लेती थी और संघ की मांग है कि अब ये बहाली भी BPSC के माध्यम से लिया जाए। इसके लिए संघ ने कई बार लेटर भी लिखा है सरकार को और सहायकों की नियुक्ति BPSC के माध्यम से कराने के लिए, ठीक है। फिलहाल सचिवालय सेवा संघ वर्ग के 3960 पद जो है वो क्रिएट है, जिसमें 2360 पद खाली है। सोच सकते हैं आप, इतनी भारी स्कार्सिटी है स्टाफ की अगर, और इसी के कारण क्या है कि इनका प्रमोशन भी रुका हुआ है। जो इसमें तीन हज़ार नौ सौ साठ में कुछ लोग जो बचे हुए हैं उनका प्रमोशन भी इसी कारण रुका हुआ है, ठीक है। तो अब ये प्रक्रियाएं किस तरह से होगी, चूंकि BPSC तो इतना स्पष्ट है कि BPSC हर साल एग्जाम लेती है, ठीक है, हर साल एग्जाम लेती है और हर साल एग्जाम लेने के कारण क्या होता है कि यहाँ हर साल ऑफिसर्स मिलते रहेंगे, सहायक प्रशाखा पदाधिकारी मिलते रहेंगे, जिसके कारण क्या होगा कि कामें सुचारू रूप से चलती रहेंगी। लेकिन अगर BSSC को दे दिया जाए तो अगर आज के डेट में नोटिफिकेशन आता है तो ये लगभग पाँच साल लग जाएंगे या सात साल लग जाएंगे, कुछ कहना मुश्किल है, सारी प्रक्रियाएं जटिल है। तो इनको ध्यान में रखते हुए BSSC के माध्यम से सचिव मतलब सचिवालय सहायक की बहाली को रोकते हुए अब BPSC से बहाली के लिए संघ ने अनुरोध किया है, क्योंकि वर्कलोड है और स्टाफ्स नहीं है तो बहुत सारे जो सहायक हैं उनके प्रमोशन भी रुके हुए हैं इसी कारण। तो इनको देखते हुए अब कैबिनेट को ये लेना पड़ेगा, निर्णय लेना पड़ेगा कि क्या करना है, ठीक है। तो अब कैबिनेट अगर निर्णय लेती है तो कैबिनेट को क्या-क्या बदलाव करना पड़ सकता है, इसके बारे में हम लोग पूरे विस्तार से जानते हैं। तो आप देख रहे हैं यह बिहार गजट है, बिहार सरकार द्वारा प्रकाशित है और ये जो प्रक्रियाएं हैं वो सचिवालय सहायक के सेवा संबंधी अधिनियम 2007 में जो सेवा संबंधी नियम बने थे वही है। मतलब सचिवालय सेवा का गठन और उसके एग्जाम से लेकर, मतलब भर्ती से लेकर प्रमोशन, सारी प्रक्रियाएं इसमें दिया गया है। तो सबसे पहले क्या करना पड़ेगा कि अगर बीएसएससी के माध्यम से न करा के अगर ये BPSC के माध्यम से कराना पड़ेगा तो फिर से क्या होगा कि एक अमेंडमेंट लाना पड़ेगा इस नियम में और ये बीएसएससी के जगह पे BPSC का वर्णन करना पड़ेगा। हालांकि बीएसएससी के माध्यम से कई सारे ऐसे पद हैं जो पहले बहाली लिए जाते थे, अब उसको BPSC के द्वारा कराया जा रहा है। जैसे आप देख रहे होंगे आपूर्ति निरीक्षक, पंचायती राज पदाधिकारी, ये सभी पद जो है पहले बीएसएससी के माध्यम से लिए जाते थे, लेकिन अब ये सभी पद BPSC ले रही हैं। तो ये सहायक प्रशाखा पदाधिकारी अर्थात सचिवालय सहायक की वैकेंसी भी अगर BPSC लेती है तो इसमें सबसे पहले इसके नियमावली में परिवर्तन किया जाएगा, ठीक है। और नियमावली में जैसे ही परिवर्तन होगा तो डेफिनेट रूप से क्या होगा कि इसके syllabus तय किए जाएंगे, syllabus तय किए जाएंगे। और कुछ लोग यह भी बता रहे हैं कि अगर BPSC इसकी बहाली कंबाइंड कॉम्पिटिटिव एग्जाम के अंदर लेती है, जो जिसमें एसडीएम से लेके डीएसपी से लेके और सारे पद जो सचिवालय सहायक के जोड़े गए हैं उन सभी का लेती है, तो इसका जो प्रक्रिया है वो कंबाइंड कॉम्पिटिटिव एग्जाम के syllabus के अनुसार ही होगा। मतलब इससे यह स्पष्ट है कि आपको पीटी, ठीक है, पीटी, मेंस और इंटरव्यू, ये तीन चरण से गुजरने पड़ेंगे, ठीक है। अभी तक जो प्रक्रियाएं थी आप देख रहे होंगे कि बीएसएससी जब एग्जाम लेती थी तो इसमें क्या थी कि इसमें प्रक्रियाएं थी कि पीटी और मेंस होता था और पीटी मेंस के बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता था। ये तीन चरण की प्रक्रियाएं थी। इसमें तीन चरण की प्रक्रियाएं थोड़ा अलग है, इसमें इंटरव्यू बढ़ जा रहा है, ठीक है। और इसमें पीटी में भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन रहते थे डेढ़ सौ नंबर का, जिसमें पचास नंबर का जीएस पूछा जाता था, पचास नंबर का मैथ और मैथ साइंस और पचास नंबर के रीजनिंग पूछे जाते थे, ठीक है। डेढ़ सौ नंबर के प्रश्न पूछे जाते थे। लेकिन अगर ये कंबाइंड कॉम्पिटिटिव एग्जाम के अंतर्गत परीक्षाएं होंगी तो यहाँ कंप्लीटली 150 नंबर के पीटी का जो परीक्षा होगा वो जीएस का होगा, ठीक है। मेंस में भी बीएसएससी जो एग्जाम लेती थी, मेंस में भी पीटी की तरह ही सारी प्रक्रियाएं होती थी, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन रहते थे। लेकिन अगर ये कंबाइंड कॉम्पिटिटिव एग्जाम के अंतर्गत इसकी बहाली होती है तो आपको इसमें आपको एक ऑप्शनल सब्जेक्ट के साथ जीएस का ये सब डिस्क्रिप्टिव एग्जाम होते हैं, लिखित एग्जाम होते हैं, इस तरह के बदलाव हो सकते हैं। इंटरव्यू 120 नंबर का होता है, यहाँ भी इंटरव्यू आपको 120 नंबर का देना पड़ जाएगा। अगर ये कंबाइंड कॉम्पिटिटिव एग्जाम के तरह अगर ये उसके अंतर्गत लेती है, चूंकि आप जानते हैं कि सचिवालय सहायक का पद जो है वो छियालीस सौ ग्रेड पे के अंतर्गत आता है, मतलब लेवल सेवन का पद है, और लेवल सेवन के बहुत सारे पद पर बहाली जो है BPSC कंबाइंड कॉम्पिटिटिव एग्जाम के अंतर्गत लेती है। तो अगर कंबाइंड कॉम्पिटिटिव एग्जाम के अंतर्गत सचिवालय सहायक की बहाली होती है तो syllabus combined competitive exam की तरह ही होगा, मतलब पीटी मेंस इंटरव्यू आपको देने पड़ेंगे। लेकिन अगर ये एलडीसी bpsc एलडीसी का जो एग्जाम होता है अगर उस तरह के syllabus होंगे तो सिमिलर syllabus हो जाएगा, जो बीएसएससी के अंतर्गत आता है वही syllabus हो जाएगा। लेकिन चूंकि लेवल सेवन के पद हैं तो इसकी संभावनाएं बहुत कम है कि ये bpsc एलडीसी की तरह एग्जाम ले, ठीक है। इसका ज़्यादातर संभावनाएं हैं कि या तो इसके लिए एक अलग सेवा संवर्ग के अंतर्गत एग्जाम लिया जाए, ठीक है, सेवा संवर्ग के अंतर्गत एग्जाम लिया जाए, जैसे कंबाइंड कॉम्पिटिटिव एग्जाम न लेकर के, जैसे आप देखते हैं कि ऑडिटर का अलग से bpsc ने एग्जाम लिया है और प्रोफेसर वगैरह का भी अलग से एग्जाम लिया है, तो इस तरह से भी इसका एग्जाम लिया जा सकता है, ठीक है। लेकिन अगर इस तरह से एग्जाम होगा तो syllabus वही होगा जो बीएसएससी का syllabus था। लेकिन अगर इसका एग्जाम कंबाइंड कॉम्पिटिटिव एग्जाम के अंतर्गत होता है तो आपको तीन चरणों में पीटी, मेंस और इंटरव्यू, जो bpsc का कंबाइंड कॉम्पिटिटिव एग्जाम जो संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा होती है उसके अंतर्गत जो भी आता है उसमें आपको पीटी, मेंस और इंटरव्यू तीन चरण से होकर गुजरने पड़ेंगे, ठीक है। तो इस तरह से क्या होगी कि प्रक्रियाएं थोड़ा बहाली की प्रक्रियाएं जो है पहले जो मतलब जनरल स्टूडेंट्स को निकाल लिया करते थे उनके लिए थोड़ा कठिन हो जाएगा, ठीक है। अब चूंकि उनको इस स्तर की तैयारी करनी पड़ेगी, पीसीएस स्तर की तैयारी करनी पड़ेगी, तभी जाके उनकी उनका रिजल्ट हो पाएगा। तो इस तरह से संभावनाएं बन रही है। अगर syllabus में बदलाव होता है तब, एग्जाम पैटर्न में बदलाव होता है तब, अगर bpsc के माध्यम से बहाली के लिए कैबिनेट राजी हो जाता है तो ये सारी प्रक्रियाओं को अपनाना पड़ेगा। और ज़्यादा संभावना है कि ये bpsc के माध्यम से हो, क्योंकि आपने देखा है कि लंबे समय से बीएसएससी को वैकेंसी मिली, ठीक है, बीएसएससी को वैकेंसी मिली, लेकिन बीएसएससी को वैकेंसी ये 2019 में मिलती है, 21 भी समाप्त होने वाला है और 21 तक नोटिफिकेशन नहीं है। तो, तो आप समझ सकते हैं कि अगर ये नोटिफिकेशन 22 में भी बीएसएससी के द्वारा जारी किया जाता है तो ये कब कंप्लीट होगा कहा नहीं जा सकता है, 27 में कंप्लीट होगा या ये 30 तक जाएगा, कुछ कहा नहीं जा सकता है, क्योंकि आप bpsc बीएसएससी के एग्जाम लेने की प्रक्रियाएं अच्छी तरह जान रहे हैं। लेकिन अगर यही प्रक्रियाएं bpsc के द्वारा लिए जाती है, ठीक है, तो अगर इसका नोटिफिकेशन 22 में भी होता है तो ज़्यादा से ज़्यादा ये चौबीस के मध्य तक इसका हो जाएगा। मतलब पूरे प्रक्रिया जो है डेढ़ साल में संपन्न हो जाने की पूरी संभावनाएं हैं। ठीक है, डेढ़ से दो साल के अंदर प्रक्रिया संपन्न हो जाती है bpsc की। लेकिन बीएसएससी की कब होगी ये कहना मुश्किल है, क्योंकि आपने बीएसएससी इंटर लेवल का देख ही लिया है और सारे बीएसएससी के वैकेंसी की स्थिति आप देख ही रहे हैं। तो इस तरह से क्या होगा कि हर साल वैकेंसी आएगी सचिवालय सहायक की और हर साल एग्जाम होगा अगर bpsc के माध्यम से ये बहाली होती है तो। अब ये कैबिनेट के पाले में है, कैबिनेट क्या इसकी, इसके लिए करता है और पदों की जो स्वीकृति है नाम के परिवर्तन में, अगर नाम के परिवर्तन करके और bpsc को बहाली के लिए दे दिया जाता है तो ये सभी प्रक्रियाओं से होकर गुजरना पड़ेगा। दोस्तों, अगर सही वास्तव में आप bpsc की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे, आ, हमारे मोबाइल ऐप को डाउनलोड कीजिए और हमारे कोर्स को ज्वाइन कीजिए। बेहतरीन तरीके से आपको 75 दिन में तैयारी के लिए, उम, ये कोर्स तैयार किया गया है जो आपको 75 दिन में अच्छी तरह से तैयारी करा दी जाएगी। आप डेफिनेट रूप से उसके साथ जुड़िए। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।